भाई थोड़ा दम चाहिए। बोलो संत शिरोमणि धन्ना भक्त महाराज के, भारत माता के, भारत माता के। आज हमारे मध्य में विराजमान भारतवर्ष के उपराष्ट्रपति आदरणीय श्री जयदीप धनखड़ जी, साथ ही इस मंच की शोभा बढ़ा रही हैं आदरणीय श्रीमती उपराष्ट्रपति डॉक्टर सुदेश धनखड़ जी, मंच पर विराजमान हरियाणा के भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मंत्री श्री ओम प्रकाश धनखड़ जी और सार्वजनिक उपक्रम ब्यूरो के अध्यक्ष, पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और आज का ये जो इतना बड़ा विशाल कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम के संयोजक श्री सुभाष बराला जी, समस्त समाज को मार्गदर्शन देने वाले, हमारे जीवन को एक दिशा देने वाले, हमारे बीच में बड़ी मात्रा में संत समाज बैठे हैं, मैं उनको भी अभिनंदन करता हूं। सरकार के हमारे मंत्रीगण, सांसदगण, विधायकगण, सभी अन्य प्रतिष्ठित जन, सभा में उपस्थित बुजुर्गों, नौजवान साथियों, माताओं बहनों, पत्रकार छायाकार मित्रों, आज का अवसर बहुत ही एक यादगार का अवसर बनने वाला है। इस अवसर पर कार्यक्रम करने का जब विचार मन में आया था, उसकी अपनी एक भूमिका है। वो भूमिका जरूर मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। हमारा इतिहास बहुत बड़ा लंबा इतिहास है। पीछे अतीत में जाकर देखें तो इस देश के इतिहास में समाज भी अलग अलग प्रकार से और उसका रहन सहन हमको देखने को मिलता है। उनका मार्गदर्शन करने के लिए संत समाज की भी अपनी भूमिका रही है। और कहीं कहीं ऐसा भी आता है कि हमने दुश्मन आक्रांता जो थे, जो इस देश के ऊपर बहुत समय तक राज करने करते यानी करते करते हमको जिन्होंने दबा के रखा था, हमारे ऊपर अत्याचार होते थे, ऐसा एक अपना इतिहास है।
धीरे धीरे संघर्ष करते करते देश आजाद हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ। कई सरकारें आई, कई गई। और मैं उस बात, जिस बात की ओर उल्लेख करना चाह रहा हूं, वो जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने नहीं थे, उसके कुछ समय के पहले उनसे कुछ लोगों ने पूछा कि अब देश के आप प्रधानमंत्री तो बहुत जल्दी बनने वाले हैं, एक आध साल के अंदर बन जाएंगे, वातावरण ऐसा बन गया था। उनसे पूछा गया कि जब आप प्रधानमंत्री बनेंगे तो आपकी प्राथमिकताएं क्या होंगी। अब हम सब जानते हैं सरकार में, सरकार चाहे प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, मंत्री हो, सांसद, विधायक, जो एक सामान्य चलता आता है कि जो जनता की अपेक्षा, लोगों की अपेक्षा होती है, वो आएंगे, विकास करेंगे, हमारे यहाँ सड़कें बनेंगी, स्कूल बनेंगे, गलियां नालियां बनेंगी, तालाब बनेंगे, हमारे अस्पताल बनेंगे, हमारे कोई कारखाने लगेंगे, नौकरियां होंगी, जहाज बनेंगे, रेलवे लाइन बनेगी, सब ये विकास की बातें सामने आती हैं। लेकिन मोदी जी ने इन सब बातों का उत्तर उस समय ऐसे नहीं दिया। दे सकते थे जवाब कि मैं आऊंगा तो इतने बड़े बड़े कारखाने ये खुल जाएंगे, कोई बड़ा उद्योग लग जाएगा, कोई हम निवेश ले आएंगे, कुछ भी कह सकते थे। लेकिन उन्होंने कहा, देखिए मेरी जो कौम है, मोदी जी की कौम, कोई जाति के नाते से नहीं कहा उन्होंने। उनकी कौम कौन सी? उनकी कौम है ये जो राजनीतिक नेता हैं, ये वास्तव में उन्होंने उससे उस तरफ इशारा किया कि जो मेरी बिरादरी है, उन्होंने कौम नहीं बिरादरी शब्द उपयोग किया था, तो जो मेरी बिरादरी है, इस बिरादरी की छवि ये बहुत धूमिल हो गई है, इस बिरादरी की छवि मैंने अच्छी करनी है, सुंदर करनी है, विश्वसनीय करनी है, कैसे ईमानदार नेता खड़े हो, मेरे सामने ये चैलेंज है। बोलो चैलेंज था कि नहीं है? जिनको लगता है चैलेंज था कि नेता कहते ही आदमी बिदक जाता था, क्या कि नेता जो है राजनीतिक नेता होते हैं जो भ्रष्टाचार करते होंगे, जो कहीं गलत काम करते होंगे, जहां जनता को दुख पहुंचाते होंगे, यानी गलत शब्द बहुत ज्यादा मैं बोल भी नहीं सकता मंच पर, ऐसे शब्द लगाए जाते थे। तो क्या कोई नेता ईमानदार नहीं हो सकता क्या? कोई अच्छा आदमी नहीं हो सकता क्या? अगर नेता अच्छे होंगे तो समाज भी अच्छा होगा, ऐसा उनकी धारणा थी। उन्होंने ये चैलेंज बताया था और इस चैलेंज के बाद आज हम सबको अभिमान स्वाभिमान है कि आज देश में अच्छे लोग भी राजनीति में आने लगे हैं। और जब अच्छे लोग आने लगे हैं तो समाज को भी अच्छा दिशा, अच्छी दिशा देनी है। तो जो मैं बात पहले कर रहा था, ध्यान सारा पीछे लौट कर चला जाता है कि आखिर उस समय समाज में बुराइयां अच्छाइयां सब होती थी।
तो बुराइयों को फैलाने के लिए राक्षस होते थे, अच्छाइयां लाने के लिए कौन लोग होते थे? अच्छाइयां लाने के लिए ये जो हमारा संत शिरोमणि समाज, जो समाज के अंदर महापुरुष संत के नाते से अपनी वाणी से विचार प्रसार करते थे, अपने अपने कोई ना कोई साहित्य के माध्यम से, कोई ना कोई ग्रंथों के माध्यम से समाज को दिशा देते थे। ऐसा ही अवसर ये सन चौदह सौ के आसपास का जो सारा अवसर गया, उस समय जब धन्ना भगत जैसे व्यक्ति इस पृथ्वी पर अवतरण लेते हैं, उसी समय उससे पचास साल बाद गुरु नानक देव जी आते हैं। उसी समय कई संतों के नाम लिए जा सकते हैं, संत कबीर, महर्षि वाल्मीकि, गुरु रविदास, ये उस समय के नाम हैं। गुरु नानक देव के बाद दशम पातशाही अगले दो सौ साल तक, ये उन्हीं का नाम उसी समय का है। उन लोगों ने समाज जीवन को पहले भक्ति भाव से ठीक किया। लोगों के मनों में जो जो बिल्कुल बुझा हुआ मन था, अंधेरा ही अंधेरा था, निराशा ही निराशा थी, लोग भय खाए हुए बैठे थे, उनको कोई बोलने की आजादी भी नहीं थी, उनको थोड़ा सा जागृत किया। और उसके बाद दुश्मनों से लड़ाई लड़नी है तो फिर हथियार तलवार भी उठाई, हथियार तलवार उठा करके दुश्मनों का मुकाबला किया। गुरु गोविंद सिंह के समय में ये सारे काम हुए, शिवाजी के समय ये काम हुए, महाराणा प्रताप के समय ये काम हुए। कितने ही महापुरुष ऐसे हुए हैं जिन्होंने देश को ठीक दिशा दी है। तो विचार आया कि हम भी क्या वो सड़कें नालियों में लगे रहेंगे या कोई संतों महापुरुषों को भी याद करेंगे। उसके बाद हरियाणा में हमने योजना बनाई कि ये रैलियां तुम करेंगे, राजनीति रैली, कभी उद्घाटन है, कभी शिलान्यास है, कभी कोई मांग पत्र आता है, कभी कोई हम राजनीति में किसी को गालियां देते हैं, अपनी प्रशंसा करते हैं, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा। हमको ये संतों महापुरुषों के सम्मान के लिए भी कुछ करना पड़ेगा। और तब हमने हरियाणा में योजना बनाई कि संत समाज के विचार प्रसार की योजना, उनके सम्मान की योजना, इसमें जितने भी संत हुए उनकी जयंतियां मनाएंगे। हमने गुरु रविदास जी की जयंती जयंती बनाई, भगत कबीर जी की जयंती बनाई, भगवान परशुराम जी की जयंती बनाई, हमने महर्षि कश्यप की जयंती मनाई, गुरु तेग बहादुर जी की, गुरु गोविंद सिंह जी की, कितने ही संतों की मनाई। कुरुक्षेत्र के अंदर जाट धर्मशाला में एक कार्यक्रम में गया, वहां के कुछ लोगों ने कहा कि हमारे यहाँ एक धन्ना भगत का स्कूल उनकी स्मृति में चलता है। जब उसकी स्मृति में एक स्कूल चलता है तो धन्ना भगत किसी ने नाम नहीं सुना। बहुत ऐसा नाम बहुत किसी किसी को पता होता है, कहीं कहीं लोग जानते हैं। सुना हमने कि धन्ना भगत जी की वाणी के तीन श्लोक गुरु ग्रंथ साहब जी में भी आते हैं।
धन्ना भगत जी कौन हुए? अध्ययन किया और अध्ययन किया तो ध्यान में आया कि देश में एक ऐसा संत जिसके बारे में कोई जानता नहीं है, उनकी शिक्षाओं का प्रचार प्रसार क्यों नहीं करना चाहिए। कुरुक्षेत्र में मैंने तीन महीने पहले घोषणा की थी कि कैथल जिले में धन्ना भगत जयंती अप्रैल में आएगी, ये हम सरकारी तौर पर हम मनाएंगे मित्रों, हम मनाएंगे। ये सारी कहानी कथा मैं इसलिए सुना रहा हूं कि कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं कि ये नाम कहां से इनको याद आ गया धन्ना भगत, आज तक क्यों याद नहीं आया। हम कहते हैं मैं याद तो आया, आपको तो याद भी नहीं आया। आखिर कोई राजनीतिक आदमी कोई शिक्षा देने वाले संतों की बात नहीं कर सकता, कोई बंधन थोड़ी ही है। हमको समाज को भी ठीक करना है, हमें समाज का विकास भी करना है, समाज की आवश्यकताओं को भी पूरा करना है। हम शिक्षा की बात भी सोचेंगे, हम स्वास्थ्य की बात भी सोचेंगे, हम सुरक्षा की बात भी सोचेंगे, हम स्वावलंबन की बात भी सोचेंगे, हम स्वाभिमान की बात भी सोचेंगे, हम सुशासन की बात सोचेंगे, लेकिन साथ में संतों की बात सोचेंगे मित्रों, जरूर सोचेंगे, जरूर सोचेंगे संतों की बात। उन संतों की वाणी, उसकी लगन सबको लगे, ताकि जीवन हमारा स्वच्छ बने, सदाचारी बने। आज होड़ लगी है, ये इनके इन प्रकार कैसे भी सब सीमाएं तोड़ करके और आदमी कैसे अपना घर भर ले। भ्रष्टाचार की सीमाएं नहीं रही थी, इनको रोकने के लिए सरकार के पास कानून नाम की एक व्यवस्था होती है, हम रोक सकते हैं कानून से, लेकिन कानून से लंबे समय तक चीजें नहीं रुकती हैं। आखिर लोगों को जागृत करना पड़ेगा। क्या लोगों को जागृत करना पड़ेगा कि भाई जो आपसे गरीब है उसकी सेवा करो, जो पिछड़ गया उसकी सेवा करो। सरकार भी वैसे काम कर रही है। लोगों को कहो कि गलत बात की हामी न भरें, उस पर ठीक काम करें, कुरीतियां उसके खिलाफ लड़ाई लड़ो। हमने शुरू किया। मोदी जी आए हरियाणा में, कहा कि हरियाणा प्रदेश का नाम बदनाम है, बेटियों को मारने वाला प्रदेश ये माना जाता है, क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान चला सकते हैं? हमने कहा हम चला सकते हैं। हमने बेटी बढ़ाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का अभियान चलाया। दो हज़ार चौदह में ये जेंडर रेशियो जो आठ सौ इक्यावन थी, आज प्रसन्नता है मुझे बताते हुए वो आठ सौ इक्यावन से बढ़कर के नौ सौ तेईस हो गई। मित्रों, नौ सौ तेईस हो गई है। यानी दो हज़ार लड़के लड़कियों के ऊपर अभी बहत्तर लड़कियां वो कोख से मरने में बचती हैं, उनको जीवन मिलता है। समाज की बहुत बुराई बुराई जो आने वाली बुराई, उस कलंक से हम बचने की ओर आगे बढ़ गए, हम बच जाएंगे। और मुझे खुशी है इस बात में, ग्रामीण क्षेत्र की जनता ने, महिलाओं ने संकल्प लिया कि बेटों के नाम से कुआं पूजती थी, बेटियों के नाम से भी कुआं पूजना शुरू किया हमारी माताओं बहनों ने, बेटी के नाम से भी कुआं पूजना शुरू किया।
ताई धापो, उसका एक बड़ा स्वरूप बना करके सारे गांव में लोगों ने कहा कि ताई धापो ये अच्छा काम कर रही है, हम भी ताई धापो बनेंगी। मुझे आनंद है इस बात का आपको बताते हुए कि जो खापे हैं हमारी, जिन खापों को इंग्लिश मीडिया ने बदनाम किया, उन खापों ने सहायता की और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में बहुत बड़ी जागृति पैदा की, बहुत बड़ी जागृति पैदा की। हमने महिला शिक्षा की तरफ ध्यान दिया। महिलाओं के कॉलेज, बयालीस महिलाओं के कॉलेज अभी तक पिछले आठ साल में, वैसे तो हमने इकहत्तर नए कॉलेज खोले हैं, लेकिन बयालीस केवल महिलाओं के कॉलेज खोले कि महिलाओं की शिक्षा इसको हम आगे बढ़ा सकें। आज भी बहुत सी समस्याएं समाज में हैं। नशे की समस्या बहुत बड़ी समस्या है। धन्ना भगत जी, जो उनकी वाणी में जो कुछ बातें हमने पढ़ी हैं वो समाज सुधार में, एक तो वो कहते थे कोई गरीब है, कोई भूखा है, खाली पेट है, उसकी भूख का हमको कोई ना कोई उसके मिटाने के लिए प्रयत्न करना चाहिए, हमें दानी बनना चाहिए। और उनके जीवन की तो एक कथा आती है कि वो इतने भक्ति भाव में लीन थे प्रभु कृष्ण जी की भक्ति में कि कभी कोई भूखा आ गया, संत आ गया, साधु आ गया, अपने घर से अनाज उठा करके उनको दे देते थे, किसी को भूखा नहीं जाने देते थे। घर में कुछ अपने लिए बचे ना बचे, बल्कि पिताजी उनके बहुत एक बार गुस्सा हो गए कि तुम जो कुछ मैं लेके आता हूं, कमा के लाता हूं, तुम संतों को बांट देते हो, जाओ तुम घर नहीं बैठोगे, तुम खेत में जाके काम करोगे, ये अनाज उठाओ, गाड़ी में रखो, बीज ले जा करके और अपनी खेती में जाके बुआई करो। चल पड़े धन्ना जी। धन्ना जी रास्ते में जाते जाते बैलगाड़ी पर अपना बीज रख के जा रहे थे, सामने कुछ साधुओं का टोला आ रहा था। उन्होंने गाड़ी वाले को रोका कि भाई बताओ धन्ना का घर कहाँ है? उनका बोलो महाराज क्या काम है धन्ना से? कि नहीं धन्ना जी के घर में जाकर के हमको भूख लगी, हम खाना खाएंगे। कहले कि धन्ना तो मैं हूं, कि तुम कहां जा रहे हो, तुम घर चलो और खाना खिलाओ। कि नहीं घर तो मैं नहीं जाऊंगा अभी, मेरे पास ये जो बीज का अनाज है, चलो इसको लेकर के चलते हैं, इसको पिसवा के लाते हैं और बैठ के खाना बना के रात को आपको खाना सबको शाम को मिलेगा। बीज भूल गए बोना, और वो बीज जो है अनाज पिसा करके और उन भक्तों, उन संतों को, साधुओं को जाके खाना खिला दिया। अब खाना खिला दिया, बीज खत्म हो गया, वही करके आनी है। वही रात को बाहर सो गए। अगले दिन सुबह लोगों को दिखाने के लिए पिताजी की डांट ना पड़े, हल चलाना शुरू किया। रेत का टोकरा भर के और बीज की जगह रेत को डाल करके और ऐसा दिखाया जैसे मैं बुआई कर रहा हूं, और खेत में रेत बो के आ गए। शाम को पिताजी ने पूछा कि बुआई कराए? कि हाँ मैं खेत में बो आया हूं सब कुछ।
क्या बो के आया हूं नहीं बताया कि बीज नहीं रेत बोया है। कैसे बताएं, क्योंकि रेत बोया था, झूठ तो बोलना था। बो दिया है, बो करके आ गया हूं। मस्त हो गए, ये भी मस्त, पिताजी मस्त, बाकी सब मस्त। कुछ दिन के बाद गांव के लोगों ने धन्ना जी के पिताजी को कहा कि इस बार तुम्हारी फसल बहुत बढ़िया है। कहने बढ़िया कैसे, जो ऐसे होती है वैसे इस बार रखने नहीं, इस बार तो बहुत अच्छा उस पर फल लगा है, बहुत अच्छे उसमें बीज हैं, बहुत अच्छा ये है, प्रशंसा की खूब। धन्ना भगत मनी मन मुस्कुरा मुस्कुरा भी रहे थे, परेशान भी हो रहे थे कि बीज तो बोया नहीं, रेत बोया है, कैसे फसल हो गई। जा करके उसने भी देखा तो लहलहाती फसल, रेत बोया हो भले ही, लेकिन कृपा भगवान की कि जिन संतों की सेवा की थी उसमें से उनको प्रताप हुआ और उस खेत के अंदर बिना बीज के भी फसल हुई। ये है धन्ना भगत की कहानी, ये है धन्ना भगत की कहानी। कितनी महान आत्मा रहे होंगे, कैसे लीन भक्ति में हो गए। मैं उनकी बात को इसलिए जोड़ रहा हूं, आज भी क्या समाज में ये धारणा नहीं बननी चाहिए कि गरीब की सेवा करो। हमने हरियाणा में गरीब परिवारों के सबकी सेवा करने के लिए परिवार पहचान बताया बनाया। हमने कहा जो कम आय वाले परिवार हैं उनके घर में अन्न पहुंचना चाहिए। जो पहले राशन कार्ड बने हुए थे उसमें साढ़े बारह लाख पिछले तीन महीने पहले नए राशन कार्ड जोड़े हैं, उनको दिए हैं एक साथ साढ़े बारह लाख कार्ड, ताकि अन्न सबको पहुंचे, कोई भूखा ना रहे, किसी के परिवार का कोई व्यक्ति बीमार न रहे, बीमार हुआ तो उसका इलाज कराने के लिए घर पर बोझ ना पड़े। प्रधानमंत्री जी ने आयुष्मान भारत ये योजना चलाई, पांच लाख रुपए हर परिवार की सहायता। ये परिवार भी साढ़े पंद्रह लाख थे जब मोदी जी ने लिस्ट निकाली, हमें लगा ये भी कम है, हमारे और इसको आगे बढ़ाना चाहिए, और साढ़े तेरह लाख प्रदेश सरकार की ओर से जोड़ करके आयुष्मान भारत चिरायु हरियाणा उनतीस लाख कार्ड हमने किए। भाइयों बहनों, मैं इसलिए गिना रहा हूं, ये सरकार आपकी वो सारे काम जो संतों ने बता रखे हैं, जो सीधे सत्य के मार्ग पर चलने वाले हैं, उन कामों में हमारा विश्वास है, उस नाते से हम कर रहे हैं। हमारी आलोचना भी बहुत होती है, बहुत आलोचना होती है, हमारे विपक्ष के लोग करते हैं, हमें कोई चिंता नहीं है। हमारे जिम्मे सेवा का काम लगा है, राजनीति में आकर के सेवा करना ये हमारा धर्म है, कभी कोई करता नहीं था। और एक नई बीमारी समाज के अंदर जो चली है उसके प्रति भी आगाह करूंगा। पिछले आठ साल से देख रहा हूं मैं, ये राजनीतिक लोग समाज को जातियों में बांटते हैं कि जातियों में बांट करके ये जाति मेरी, ये तुम्हारी, ये इसकी, ये उसकी, इस प्रकार से चलते रहे हैं। हमने दो हज़ार चौदह में संकल्प लिया था भाइयों बहनों कि हरियाणा हरियाणवी एक होकर के बनेगा, हरियाणा एक हरियाणवी एक, जाति पाति से ऊपर उठेंगे। ये संतों की भी जाति पातियां तो थी ही सही, ऐसा नहीं कि नहीं थी, लेकिन कभी भी किसी संत ने किसी एक जाति का संत होकर के कभी भी चाल चलन चाल चलन नहीं किया। उनका व्यवहार सारे समाज को मानवता लेकर के चलता रहा। भगत कबीर, उनका एक दोहा हमने सुना है, कबीरा खड़े बाजार में, क्या है आगे, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। अब थे तो वो भी किसी एक समाज से पैदा हुए, लेकिन उन्होंने कभी भी, और मैं तो इतना प्रभावित हुआ इस वाणी से, मैंने जब भगत कबीर की जयंती पर गया था, मैंने उसी दिन घोषणा की कि मेरे घर का नाम भगत कबीर कुटीर रहेगा, और उसी दिन बोर्ड लग गया था भगत कबीर कुटीर का, उसी दिन का। संत धन्ना भगत हुए होंगे किसी एक जाति के अंदर पैदा, लेकिन जाति के संत नहीं हैं, वो सारे समाज के संत हैं। उन्होंने भी गुरुवाणी में जो कुछ लिखा है, उस गुरुवाणी में लिखा हुआ मैं आपको पढ़ के अगर सुनाऊं तो आपको ध्यान में आएगा। गुरु गोविंद गुरु ग्रंथ साहब जी ने लिखा है, जोत समाई समाणी जाके अछली प्रभु पहचानिया। उनका जिसके जीवन में प्रकाश होता है उसी को प्रभु की पहचान हो जाती है। जिसके जीवन में प्रकाश होता है उसी को प्रभु की पहचान हो जाती है। आगे लिखता है, धन्य धन पाया धरणीधर, धन्य धन पाया धरणीधर, मिली जन संत समाणिया। धन्ना भगत कहते हैं कि उनका प्रभु से मिलन हुआ है, जो सृष्टि पालक प्रभु हैं उनके उनका जो मिलन हुआ है, संत संगति को पाकर प्रभु के साथ वो आत्मसात हो गए हैं। यानी कितना बड़ा विचार उनका। ऐसे संत को हम भुला बैठे, तो ऐसे संत को भुलाना नहीं है। हमने उनके जीवन को शिक्षा लेते हुए, और चाहे वो हैं चाहे उनके समय के और संत हुए हैं। मैं बताया कि पचास साल के बाद गुरु गुरु नानक देव जी भी हुए हैं। इस क्षेत्र में, इलाके में गुरु नानक देव जी की वाणी का भी बड़ा प्रसार है। गुरु नानक देव जी ने तीन शब्द हमको दिए थे। उन्होंने कहा था कि कृत करो, अर्थात मेहनत करो, ईमानदारी से करो। दूसरा उन्होंने कहा था कि नाम जपो, भगवान को याद करो। तीसरा कहा था वंड छको, कि गरीब को सहायता करो, सब में बांट करके खाओ, तो सब बांटेंगे। समाज का एक दर्शन ये उन्होंने हमारे सामने रखा था। तो ऐसा करते करते मेरा तो यही कहना है कि संतों की इन वाणी को याद करते हुए मैं तो धन्ना भगत जी के नाम को उनकी यादगार अमर बनी रहे, इसके लिए कुछ बातें जरूर आपको कहना चाहूंगा। एक तो कहीं ना कहीं हमारी जो पाठ्य पुस्तकें हैं, संतों का जहां उल्लेख होगा वहां धन्ना भगत जी के नाम का भी उल्लेख जरूर कराएंगे, ताकि उनको हम याद रखें। अभी पीछे धन्ना भगत स्कूल में मैं गया था, उन्होंने कुछ मांग पत्र रखा था, छोटी छोटी मांगे थी, बल्कि मुझे कष्ट भी हुआ इस बात का, जिस बच्चे इस स्कूल में धन्ना भगत में बच्चे पढ़ते हैं, मैंने कहा भी उन बच्चों को उन बच्चों को पूछा कि आप धन्ना भगत जी के बारे में क्या जानते हो, एक भी हाथ खड़ा नहीं हुआ। मैंने उसी समय कहा कि धन्ना भगत जी के पुस्तक इन बच्चों को पढ़ाओ, जो जिस स्कूल में पढ़ते हैं उस नाम को याद रखेंगे। धन्ना भगत जी का स्टैचू हमने कुरुक्षेत्र में लगाया था, तो एक धन्ना भगत जी का स्टैचू धनौरी के गांव में या यहाँ के आसपास के लोग जहां चाहेंगे, जहां उनकी मान्यता है, एक स्टैचू उनका यहां लगवाया जाएगा ताकि अमर बना रहे उनका नाम।
धन्ना भगत जी के मंदिर में आज उपराष्ट्रपति महोदय जी के साथ मैं भी दर्शन करने गया था। वहां उन्होंने मांग रखी है कि एक लंगर हॉल बनाया जाए, उस लंगर हॉल की भी स्वीकृति दी जाती है। ऐसे ही वहां एक धन्ना भगत जी के नाम का तालाब है, सरोवर है, उसकी स्पोर्ट वाल, उसकी जो लाइनिंग है, वैसे तो हमारा पौंड अथॉरिटी का काम उस पर चल रहा है, फिर भी उस पर लाइनिंग, उस पर घाट वगैरह बन जाए, उसका और सौंदर्यकरण जो है उसका वो किया जाएगा। इसी प्रकार अब ये छोटी बातें हैं, इनका तो कहने का उतना अर्थ नहीं है जितनी एक बड़ी घोषणा मैं आज करने का मन कर रहा है, क्योंकि धन्ना भगत जी के नाम से प्रभावित होकर के हमने ये कार्यक्रम किया है। तो बड़े बड़े महापुरुषों के नाम से हमने कुछ संस्थानों के नाम रखे हैं। तो आज मैं जींद जिले में हैबतपुर में जो मेडिकल कॉलेज बन रहा है, उस मेडिकल कॉलेज का नाम संत शिरोमणि धन्ना भगत जी के नाम से रखता हूं, ताकि इनका नाम अमर रहे। बहुत ऐसे पीछे राजनीतिक आदमी आए दो या, या तो फिर अपने पिताजी का, दादाजी का नाम रखते हैं या अपने ही नाम से चीजों को आगे चलाने लग जाते हैं। लेकिन हम कहते हैं कि जिन्होंने बहुत समाज के लिए किया, अनाम जो हैं, ऐसे अनसंग हीरो जिनको कह सकते हैं, ऐसे लोगों को याद रखो। हमने इससे पहले भी एक यूनिवर्सिटी का नाम महर्षि वाल्मीकि यूनिवर्सिटी नाम रखा, एक महर्षि यूनिवर्सिटी का नाम भगवान विश्वकर्मा के नाम से हमने वो रखा, एक यूनिवर्सिटी का नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से रखा। ऐसे ही पिछले दिनों में एक मेडिकल कॉलेज का नाम गुरु रविदास जी के नाम से रखा। तो आज उसी कड़ी में एक मेडिकल कॉलेज का नाम महर्षि संत संत शिरोमणि धन्ना भगत जी के नाम से उस मेडिकल कॉलेज को मैं रख रहा हूं। कुछ गांव की मांगे भी मुझे दी गई हैं, हालांकि आसपास के इलाके की भी मांगे आई हैं, क्योंकि यहाँ तो जन समाज केवल गांव का नहीं, आसपास के गांव से या विधानसभाओं से भी आया है, कई जिलों से भी आया है। तो मैं आज तो थोड़ी मांगे केवल इस गांव की हैं उसकी अनाउंसमेंट कर रहा हूं। बाकी विधानसभाओं की जितनी अनाउंसमेंट हैं, जब जब भी वहां जाना होगा या हम उसकी फिजिबिलिटी देख करके एक साथ वहां की अनाउंसमेंट करेंगे। लेकिन इस गांव के नाते से चूंकि यहां आना हुआ तो यहां के लोगों की अपेक्षा है। सबसे पहला तो धनोरी में एक महिला कॉलेज, गर्ल्स कॉलेज, इसकी डिमांड आई है, उसको मंजूर किया जाता है। इसी प्रकार यहां पर पीने के पानी की एक कठिनाई है, पानी की सप्लाई शायद कहीं दूसरी साइड से होती होगी, लेकिन सप्लाई भाखड़ा नहर से हो जाए, यहाँ की मांग है, इसकी सप्लाई भाखड़ा नहर से की जाएगी। इस गांव में सीवरेज और गंदा पानी की निकासी, इस काम को भी क्योंकि महाग्राम है इसलिए यहाँ का सीवरेज और पानी की निकासी की व्यवस्था ये भी की जाएगी।
यहाँ की गांव में एक कम्युनिटी हॉल और एक लाइब्रेरी हॉल, ये दोनों भी मंजूर किए जाते हैं। अनाज मंडी, उसमें कच्चे फड़ हैं, उसको पक्का कराना, आर सी सी का कराना, गेटों के रिपेयर, पेंट कराना, मंडी में जो कैटल शेड बना है उसको तोड़ करके उसकी जगह और कोई व्यवस्था उसकी की जाए, एल टी लाइन बिछा करके लाइट की व्यवस्था की जाए और मार्केट कमेटी का कार्यालय बनाया जाए, पीने के पानी वाटर सप्लाई का जो सिस्टम है मंडी का वो सब किया जाए। इसके लिए सात करोड़ रुपया मंजूर किया जाता है। यहाँ की जो गौशाला जिसकी चर्चा हुई है, वैसे तो गौशालाओं का हम सभी गौशालाओं में ये व्यवस्था करने वाले हैं एक दो दिन में। हमने इस बार गौशालाओं का बजट वो काफी बढ़ाया है। पहले चालीस करोड़ रुपया बजट होता था, इस बार उसको चार सौ करोड़ किया है। कुछ नई गौशालाएं बनाई जाएं, इसके लिए हम उनके लिए अनुदान उनको देंगे, ताकि जो सड़कों पर घूमने वाला पशुधन है, बेसहारा पशुधन, इनके लिए नई गौशालाओं बनाने के लिए हमने अनुदान देने की बात की है। लेकिन चलती हुई गौशालाओं में भी थोड़ा बहुत योगदान, जैसे जनता तो खूब करती है, लेकिन हम भी अपनी ओर से थोड़ा थोड़ा योगदान ताकि गौशाला में चारा आदि खरीदने का काम वो कर सकें। यहाँ की जो गौशाला है, बाकी अनुदान तो आएंगे आएंगे, लेकिन आज केवल इस कार्यक्रम में आने पर इन्होंने याद कराया है तो इक्कीस लाख रुपया उस गौशाला के लिए भी देके जा रहा हूं। मित्रों, मन में भाव यही है कि काम करते रहो, काम करते हुए आगे बढ़ें। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना। भगवान कृष्ण ने ये गीता का उपदेश कुरुक्षेत्र में दिया था और ये कुरुक्षेत्र की जो अड़तालीस कोसी परिक्रमा की जो एरिया है, मुझे लगता है या तो उसी के अंदर आता है, उसके नजदीक लगता है। इस क्षेत्र में भी मैं आप सब लोगों से आह्वान करूंगा कि निस्वार्थ भाव से, ईमानदारी से, मेहनत से आप आगे काम करते रहें। जिसकी जरूरत है उस जरूरत को पूरा करने के काम हमारा सरकार का है। हाँ, जिसकी जरूरत नहीं है वो हाथ आगे ना फैलाए। मैं ये बात कई बार कहता हूं तो हमारे कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती, वो कहते हैं आपने जो करना वो किया करो, ये क्यों कहते हो ये ना किया करो। मेरा इसलिए कहना होता है कि जिसको नहीं जरूरत होती जब वो ले लेता है तो जिसकी जरूरत होती है उसको नहीं मिल पाता है। इसलिए उनके साथ अगर न्याय करना है तो जो ठीक ठाक लोग हैं उनको अपने दोनों यानी हाथों की दस नाखून की कमाई करके आगे बढ़ते हुए और अपना काम चलाना चाहिए। जो बेचारा पीछे रह गया है, जैसे घर में भी एक परिवार का जो आदमी होता है उसको यानी कमजोर अगर होता उसी की सहायता की जाती है और सरकार जो काम करती है उसमें सहयोग करना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो दबाव बनाने के लिए कई बार जो है ना, जैसे जिसका धंगताना करना, आंदोलन करना, स्ट्राइक करना और जबरदस्ती काम को कराने का भाव जो रखते हैं वो काम में बाधा डालते हैं। उनको भी हमको समझाना चाहिए कि जो अच्छा काम सरकार कर रही है उस साथ साथ देना चाहिए, कहीं कोई कमी रह जाए तो उसके लिए बात करनी चाहिए। संवाद से चीजें आगे बढ़ती हैं। इतनी बात कहते हुए मैं आपका बहुत बहुत आभार और धन्यवाद करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।